हाँ जी गाइस, वेलकम बैक है एक और वीडियो में। काफ़ी दिन बाद वीडियो बना रहे हैं क्योंकि टाइम ही नहीं मिला वीडियो बनाने का। आज छुट्टी थी काम से, डे ऑफ है, ठीक है, इसलिए वीडियो बना रहे हैं। वीडियो को फुल वॉच कर लेना। दो अपडेट आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ Australia के रिगार्डिंग। और चलो स्टार्ट करते हैं। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, आपको न्यू अपडेट्स ब्लॉग्स वगैरह देखने को मिलते रहेंगे चैनल पर। Let's go.
हाँ जी भाई, जो फर्स्ट अपडेट है वो है, पहले जब Australia में जिन्होंने आना था उसके लिए Australian travel declaration form fill करना पड़ता था, बट अभी उन्होंने चेंज कर दिया उसको, एटीडी कहते थे उसको, ऑस्ट्रेलियन Travel DECLARATION को, उसको चेंज कर दिया DPD में, DIGITAL PASSENGER DECLARATION में। 18 फेब के बाद जो भी Australia में आना चाहते हैं उनको DPD फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ना कि ATD। DIGITAL PASSENGER DECLARATION जिसकी शॉर्ट फॉर्म है DPD। इसको फॉर्म को मैं फिल करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बिफोर यू स्टार्ट से पहले ये सब आपने रीड आउट कर लेना, जिन्होंने भी Australia की टिकट वगैरह बुक करवा रखी है स्टूडेंट या दूसरों ने आना है Australia में, इसके जो रूल्स एंड रेगुलेशन रीड कर कर आपको इसको फिल करना पड़ेगा Australia आने से पहले। जैसे ऑस्ट्रेलियन Travel, Travel DECLARATION form था वो 72 आवर्स पहले फिल करना पड़ता था Australia में एंटर होने के पहले, ठीक है, इसलिए इसको पहले रीड आउट कर लेना। अब ATD नहीं फिल करना, आपने DPD फिल करना है, उसको चेंज कर दिया है इन्होंने गवर्नमेंट ने DPD में। और जो नेक्स्ट है वो है Visa के रिगार्डिंग, जो स्टूडेंट Visa है India से या पाकिस्तान से स्टूडेंट Visa लगा रहे हैं, है ना, स्टूडेंट्स Australia का, उसके रिगार्डिंग अपडेट है। जो, जो ये अपडेट है वो है कि जो स्टूडेंट्स के Visa हैं वो कैश, कैंसिल हो रहे हैं, ठीक है, Australia में। मतलब आपको India में Visa मिल जाएगा, Australia का एम्बेसी Visa दे देगी, आप क्लासेस वगैरह भी लगा सकते हो जो ऑनलाइन लगा रहे होंगे। बट आप जब Australia एंटर होंगे एयरपोर्ट पर तो आपका Visa कैंसिल हो सकता है, क्योंकि 9-10 स्टूडेंट का Visa ऑलरेडी कैंसिल हो चुका है, वो डिपोर्ट कर दिए गए हैं एयरपोर्ट से और India वापस टिक-, टिकट करवा कर बैक ही सेंड कर दिया उनको, मतलब वापस कर दिया। क्यों, क्यों किया उनका जो Visa है कैंसिल, डिपोर्ट क्यों किए वो स्टूडेंट जो नौ, नौ दस स्टूडेंट्स पिछले ही दिनों में अभी, ठीक है, किए। पहले तो ये बहुत ही इतना स्ट्रिक्ट नहीं चल रहा था Australia का immigration, है ना, स्ट्रिक्ट तो अभी भी नहीं है, बट उनकी ही कमी थी जो स्टूडेंट्स के वीज़ाज कैंसिल हुए हैं। उसमें हम ये नहीं कह सकते कि Australia गवर्नमेंट की Australia गवर्नमेंट ने जानबूझकर किए हैं, ठीक है। वो इसलिए किया है कि क्योंकि उनके जो डॉक्यूमेंट्स थे वीज़ा लेने के लिए वो फेक थे, या फिर फंड्स फेक शो किए थे, या फिर फेक एक्सपीरियंस डलवाया था, ठीक है, फाइल में। ये तीन कारण है जिनके वीज़ा कैंसल्स हुए हैं। इसलिए अपना कोई भी ऐसा मत फेक डॉक्यूमेंट लगवाना या एक्सपीरियंस डलवाना या ठीक है फंड नकली मत शो करना। वो जो फंड्स वाला था वो उनके एजेंट ने ही शो किए थे फंड्स, ठीक है, उनसे पैकेज किया होता कि आपके फंड मैं शो करूँगा, तो उसने पता नहीं फेक फंड शो कर दिए, बस ऐसी लेटर लेकर बैंक से लोन लेटर लेकर शो कर दिए। तो इसलिए अभी Australia के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस लॉ है बहुत ही स्ट्रिक्ट है, ठीक है। Australia के रूल्स, इनके रूल्स वगैरह चेंज होते रहते हैं टाइम टू टाइम, इसलिए अपना कोई भी फेक डॉक्यूमेंट मत लगवाना। और वीज़ा जो आ गया है उनका अपनी टिकट वगैरह बुक करवाओ, ठीक है, Australia आ जाओ जल्द से जल्द। अब तो immigration इतना भी नहीं होता, बट उनका ही हो रहा है जिनके फेक डॉक्यूमेंट हो रहे हैं वही रिजेक्ट किए जा रहे हैं, ठीक है, डिपोर्ट किए जा रहे हैं एयरपोर्ट से। देख लो यार, एयरपोर्ट से वापस जाना, ठीक है, एक तो आप India से आपके घर के आपको एयरपोर्ट से छोड़ कर गए हैं, वापस फिर आप Australia से जा रहे हो India. इसलिए अपने फेक डॉक्यूमेंट, ठीक है, कोई भी मत लगवाना या कुछ फेक एक्सपीरियंस मत डलवाना। और कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है, कई समझेंगे डरा रहे हैं, कुछ डरने वाली बात नहीं, बस ये तो उनके लिए जो फेक डॉक्यूमेंट लगा कर वीज़ा लेते हैं। और यही थी आज की छोटी सी वीडियो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।